नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के सरकारी स्कूलों में सोमवार को छुट्टी, अन्य कार्यालय आधे दिन के लिए बंद। झारखंड सरकार ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर सोमवार को सरकारी स्कूलों के लिए अवकाश की घोषणा की है, जबकि इनके कार्यालय, अन्य प्रतिष्ठान और सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक आधे दिन के लिए बंद रहेंगे। उन्होंने बताया है कि इस संबंध में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश के बाद यह निर्णय लिया गया। कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग द्वारा जारी एक अधिसूचना के अनुसार अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह के अवसर पर झारखंड में सभी सरकारी कार्यालय सोमवार को दोपहर अढ़ाई बजे तक बंद रहेंगे और स्कूलों में पूरे दिन का अवकाश रहेगा। भाजपा की झारखंड इकाई ने 18 जनवरी को हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली सरकार से इस अवसर को मनाने के लिए 22 जनवरी को राजकीय अवकाश घोषित करने का आग्रह किया था। झारखंड में राष्ट्रपति शासन लगाने की साजिश, सीआरपीएफ के 500 जवानों ने की घुसने की कोशिश। झारखंड मुक्ति मोर्चा झामुमो ने रविवार को आरोप लगाया है कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के लगभग 500 जवानों ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आवास में उस समय बिना अनुमति के घुसने की कोशिश की जब उनसे ईडी के अधिकारी पूछताछ कर रहे थे। पार्टी ने इस मामले में जाँच कराए जाने की मांग की है। पार्टी ने एक बयान जारी कर दावा किया है कि यह अवैध है और इसका उद्देश्य सोरेन के आवास के पास प्रदर्शन कर रहे उनके समर्थकों को उकसाना था ताकि वे सीआरपीएफ कर्मियों पर हमला कर दे। ईडी के अधिकारी ने कथित भूमि घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से यहाँ उनके आधिकारिक आवास पर शनिवार को सात घंटे से अधिक समय तक पूछताछ की। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य और विनोद कुमार पांडे द्वारा जारी बयान में कहा गया है कि मुख्यमंत्री के आवास के पास लगभग 2000 सुरक्षाकर्मी तैनात किए गए थे। JSSC CGL admit card जारी। जेएसएससी ने झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 जेएसएससी सीजीएल का एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। परीक्षा प्रवेश पत्र डाउनलोड करने का लिंक की ऑफिशियल वेबसाइट jssc.nic.in पर जारी किया गया है। अभ्यर्थी वहां से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए अभ्यर्थियों को अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और जन्म तिथि की जरूरत होगी। इस भर्ती परीक्षा के जरिए कुल 2025 बैकलॉग भरी जाएगी। काफ़ी लंबे समय से अभ्यर्थी परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं। मालूम हो कि JSSC CGL 2023 की परीक्षा का आयोजन 28 जनवरी 2024 और 4 फरवरी 2024 को राज्य के विभिन्न केंद्रों पर किया जाएगा। सीएम से ईडी की पूछताछ के दौरान सीआरपीएफ की एंट्री गैरकानूनी। झामुमो ने सीएम से ईडी की पूछताछ के दौरान सीआरपीएफ की एंट्री को गैरकानूनी करार दिया है। पार्टी के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य और विनोद कुमार पांडे ने सरकार से इस मामले की उच्च स्तरीय जांच कर सीआरपीएफ आईजी, कमांडेंट व अन्य दोषी अधिकारियों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई करने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि सरकार सीआरपीएफ की साजिश का पर्दाफाश करे, नहीं तो झामुमो आंदोलन के लिए बाध्य होगी।
नेताव्य ने कहा है कि शनिवार को ईडी की ओर से मुख्यमंत्री का बयान दर्ज किया जा रहा था। ईडी ने अपनी सुरक्षा का अनुरोध मुख्य सचिव और पुलिस महानिदेशक से किया था। मुख्य सचिव के आदेश पर रांची जिला प्रशासन ने ईडी के अधिकारियों की सुरक्षा, उनके कार्यालय की सुरक्षा, उनके परिवार की सुरक्षा एवं विधि व्यवस्था संभालने के लिए करीब 2000 पुलिस एवं वरीय पदाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति की थी। jac board matric inter प्रवेश पत्र 25 से कर सकेंगे डाउनलोड। मैट्रिक व इंटर के परीक्षा का प्रवेश पत्र 25 जनवरी से डाउनलोड होगा। प्रवेश पत्र Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की website jac dot jharkhand dot G O V dot in से डाउनलोड होगा। स्कूल कॉलेज प्रवेश पत्र डाउनलोड कर परीक्षार्थियों को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे। मैट्रिक इंटर की परीक्षा 6 फरवरी से शुरू होगी। प्रायोगिक परीक्षा व आंतरिक मूल्यांकन 28 फरवरी से 11 मार्च तक होगा। वहीं परीक्षा स्कूल कॉलेज के स्तर पर ली जाएगी। प्रायोगिक परीक्षा व आंतरिक मूल्यांकन का अंक 29 फरवरी से 12 मार्च तक अपलोड होगा। बता दें, मैट्रिक इंटर की परीक्षा की तैयारी को लेकर 24 जनवरी को डीईओ की बैठक जैक में होगी। परीक्षा की तैयारी की जानकारी ली जाएगी। जैक द्वारा परीक्षा को लेकर निर्देश भी दिए जाएँगे। Jharkhand में 10 लाख बढ़ी मतदाताओं की संख्या। Jharkhand में मतदाताओं की संख्या में गत वर्ष की तुलना में लगभग 10 लाख की वृद्धि हुई है। 1 जनवरी 2024 तक राज्य में मतदाताओं की कुल संख्या दो करोड़ तिरपन लाख बानवे हजार तीन सौ तक पहुँच गई है, जबकि गत वर्ष यह संख्या दो करोड़ पैंतालीस लाख उनतीस हजार नौ सौ चार थी। चुनाव आयोग द्वारा चलाए जा रहे मतदाता पुनरीक्षण अभियान के दौरान तैयार की गई मतदाता सूची के मुताबिक राज्य में पुरुष व महिला मतदाताओं की संख्या में लगभग पाँच पाँच लाख की वृद्धि की गई है। पहली जनवरी तक पुरुष मतदाताओं की संख्या एक करोड़ उनतीस लाख बयालीस हजार सात सौ सैंतीस थी, जबकि महिला मतदाताओं की संख्या एक करोड़ चौबीस लाख उनचास हजार संतानवे थी। वहीं चार सौ छियासठ मतदाता थर्ड जेंडर के थे। पाँच जनवरी 2023 को प्रकाशित की गई मतदाता सूची में पुरुष मतदाताओं की संख्या एक करोड़ छब्बीस लाख आठ हजार दो सौ बानवे व महिला मतदाताओं की कुल संख्या एक करोड़ उन्नीस लाख इक्कीस हजार एक सौ इक्यासी थी। Jharkhand की बेटियाँ राष्ट्रीय चैंपियन, बेटे उप विजेता। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की मेजबानी में चल रहे सड़सठवीं राष्ट्रीय स्कूल खेल प्रतियोगिता के अंडर चौदह नेशनल फुटबॉल में रविवार को बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में खेले गए बालिका वर्ग के फाइनल मुकाबले में Jharkhand की बालिका टीम ने पश्चिम बंगाल को छह जीरो से हराकर राष्ट्रीय चैंपियन का खिताब अपना नाम कर लिया है। वहीं इसी वर्ग के बालक वर्ग के फाइनल मुकाबले में बिहार ने Jharkhand को दो जीरो से हराकर खिताब अपने नाम किया है। इसमें बालक टीम उप विजेता बनी। समापन समारोह में Jharkhand सरकार के मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने विजेता और उप विजेता टीमों को पुरस्कृत किया है।
झारखंड में पुलिस प्रशासन हाई अलर्ट पर। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा सोमवार को अयोध्या में होने जा रही है। इसको लेकर रांची सहित पूरे राज्य में धार्मिक व सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इस दौरान विधि व्यवस्था दुरुस्त रखने के लिए राज्य के सभी 24 जिलों के पुलिस को अलर्ट पर रखा गया है। दूसरे दिन रविवार को भी रांची में सिटी एसपी राजकुमार मेहता के नेतृत्व में बाइक से अल्बर्ट एका चौक से फ्लैग मार्च निकाला गया। राज्य में पैंतीस सौ अतिरिक्त फोर्स की तैनाती की गई है। बता दें, रांची, जमशेदपुर, हजारीबाग जिलों के अति संवेदनशील क्षेत्रों में रैपिड एक्शन फोर्स और रैपिड एक्शन पुलिस के अलावा झारखंड सशस्त्र पुलिस के पुरुष व महिला बटालियन की तैनाती भी की गई है। जेपीएससी पीटी में बदला पैटर्न, झारखंड पर आधारित था सेकेंड पेपर। जेपीएससी की ओर से सिविल सेवा बैकलॉग पीटी का आयोजन रविवार को रांची के आठ केंद्रों पर किया गया। इसमें चौंतीस सौ अभ्यर्थी शामिल हुए। परीक्षा दे रहे अभ्यर्थियों ने बताया है कि इस बार सिविल सेवा परीक्षा का पैटर्न पूरी तरह बदला हुआ था। सवाल यूपीएससी स्तर का था। दूसरा पेपर पूरी तरह झारखंड पर आधारित था। इसके अलावा करेंट अफेयर से जुड़े सवाल थे। दो पालियों में परीक्षा हुई। पहली पाली सुबह दस बजे से बारह बजे तक, जबकि दूसरी पाली दो बजे से चार बजे तक थी। झारखंड पुलिस के चार हजार नौ सौ उन्नीस पदों पर आवेदन आज से होंगे शुरू। पुलिस विभाग में नौकरी के लिए तैयारियों में लगे युवाओं के लिए बड़ी खबर है। झारखंड राज्य में पुलिस कांस्टेबल आरक्षी के चार हजार नौ सौ उन्नीस रिक्त पदों पर भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के लिए झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की ओर से आवेदन प्रक्रिया बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को शुरू कर दी जाएगी। जो भी उम्मीदवार इस भर्ती के लिए पात्रता रखते हैं वे आज से जेएसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट J S S C dot N I C dot in पर जाकर आवेदन ऑनलाइन माध्यम से भर सकेंगे। आवेदन की अंतिम तिथि 21 फरवरी 2024 निर्धारित की गई है। विश्वविद्यालय व कॉलेज के शिक्षकों को शोध के लिए मिलेगा अनुदान। झारखंड के विश्वविद्यालय और कॉलेज में पढ़ाने वाले शिक्षकों को उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग शोध के लिए तीन से पाँच लाख रुपए तक का अनुदान देगा। विज्ञान संकाय में अनुदान के लिए पाँच लाख रुपए की सहायता मिलेगी। वहीं कला, मानविकी, सामाजिक विज्ञान, भाषा, साहित्य व विधि में शोध के लिए तीन लाख रुपए का अनुदान मिलेगा। इस अनुदान के लिए शिक्षक आवेदन अपने कॉलेज के प्राचार्य के माध्यम से विश्वविद्यालय को भेजेंगे। संबंधित विश्वविद्यालय आवेदन की जांच कर और शोध के विषय का आकलन कर अनुदान की राशि स्वीकृत करेंगे। इतिहास संकाय समिति झारखंड प्रांत की बैठक रविवार को बरियातू हाउसिंग कॉलोनी में नवनिर्वाचित अध्यक्ष डॉक्टर दिवाकर मिंज की अध्यक्षता में हुई। बैठक में डॉक्टर मिंज द्वारा समिति के आय व्यय, आगामी कार्यक्रमों की रूपरेखा की विस्तार से समीक्षा की गई। बीआरपी सीआरपी की सेवा शर्त नियमावली नहीं बनने से आक्रोश। राज्य में बीआरपी सीआरपी की सेवा शर्त नियमावली बनाने की प्रक्रिया एक वर्ष में भी पूरी नहीं हो सकी है। झारखंड शिक्षा परियोजना ने इसके लिए कमेटी बनाई थी। इस संबंध में कमेटी ने देश के अन्य राज्यों में बीआरपी सीआरपी को मिलने वाले वेतन से लेकर अन्य सुविधाओं का अध्ययन किया। कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर नियमावली का ड्राफ्ट तैयार किया गया। पिछले एक वर्ष से सेवा शर्त नियमावली बनाने की प्रक्रिया विभागीय स्तर पर चल रही है, पर अब तक पूरी नहीं हुई है। इससे राज्य के बीआरपी सीआरपी में काफी आक्रोश है। बीआरपी सीआरपी एस एस संघ सेवा शर्त नियमावली बनाने की मांग को लेकर आंदोलन कर रहा है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष कृष्ण प्रसाद और प्रदेश मीडिया प्रभारी रविंद्र कुमार ठाकुर ने कहा है कि राज्य में छब्बीस सौ बीआरपी सीआरपी कार्यरत हैं। बीआरपी सीआरपी को छोड़कर सर्व शिक्षा अभियान के तहत नियुक्त सभी कर्मियों की सेवा शर्त नियमावली बन गई है। Jharkhand में 24 जनवरी से कड़ाके की ठंड, 27 के बाद राहत। राज्य में 24 जनवरी से कड़ाके की ठंड पड़ेगी। राजधानी सहित कई जिलों में तापमान गिरेगा। राजधानी के शहरी क्षेत्र का तापमान 8 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। ऐसी स्थिति अगले दो से तीन दिनों तक रह सकती है। मौसम केंद्र ने पूर्वानुमान किया है कि ऐसी स्थिति कई जिलों में रहेगी। इस दौरान सुबह में कहीं कहीं धुंध छाया रह सकता है। आसमान साफ रहेगा। देर रात में तापमान गिरेगा। दिन में अधिकतम तापमान 23 से 24 डिग्री सेल्सियस के बीच होगा। वहीं 27 जनवरी तक मौसम के मिजाज में बदलाव की उम्मीद नहीं है। कृषि पशुपालन विभाग में चौंतीस सौ पद रिक्त। कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग में करीब चौंतीस सौ पद रिक्त हैं। इनमें अधिकारियों के 304 तथा कर्मचारियों के करीब इकतीस सौ बयालीस पद रिक्त हैं। हर माह कर्मी रिटायर हो जा रहे हैं। कृषि विभाग के अंतर्गत पाँच निदेशालय आते हैं। सभी निदेशालयों को मिलाकर कर्मचारियों के कुल पैंतीस सौ पैंतीस स्वीकृत पद हैं। इनमें से मात्र नौ सौ चौवन ही काम कर रहे हैं। अधिकारियों के कुल एक हज़ार चौवन पद स्वीकृत हैं। इनमें से सात सौ पचास अधिकारी ही पदस्थापित हैं। अधिकारियों की कमी के कारण एक एक अधिकारी को कई पदों पर पदस्थापित किया गया है। पदस्थापन का जो तय मानक है उसका पालन नहीं हो पा रहा है। सीआरपीएफ नहीं आती तो ईडी के साथ हो सकती थी अनहोनी। बीजेपी भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने झामुमो के बयान पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा है कि शनिवार को ऐसा प्रतीत हो रहा था कि भ्रष्टाचार के आरोप में चौतरफा घिरे मुख्यमंत्री ध्यान बांटने के लिए सारी मर्यादा तोड़ रहे हैं। लग रहा था कि झामुमो का शीर्ष नेतृत्व झामुमो कार्यकर्ताओं से हिंसा तक करा देंगे। धारा 144 लागू किए जाने के बाद ही मुख्यमंत्री के वाहन पर झामुमो के दस हजार कार्यकर्ता हथियार लेकर मुख्यमंत्री के घर के पास पहुंच गए। मुख्यमंत्री इन कार्यकर्ताओं के जरिए क्या देश की न्यायिक व्यवस्था, न्यायाधीशों, केंद्रीय एजेंसी या देश के संविधान को डराना चाह रहे थे? भय का माहौल तो यह सरकार पैदा कर रही थी। श्री शाहदेव ने कहा है कि मुख्यमंत्री आवास के पास जब धारा 144 के तहत निषेधाज्ञा लागू थी तो उनके बाद झामुमो के हजारों कार्यकर्ताओं को प्रशासन ने कैसे हथियार के साथ जाने की अनुमति दी। रांची के पहाड़ी मंदिर से निकली श्री राम यात्रा। अयोध्या राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर पूरा देश राममय है। चारों तरफ श्री राम के जय घोष गूंज रहे हैं। इसी कड़ी में युवा रांची महानगर रामनवमी पूजा समिति के बैनर तले रांची के पहाड़ी मंदिर के मुख्य द्वार से रविवार को भव्य श्री राम यात्रा निकाली गई। युवा रांची महानगर रामनवमी पूजा समिति के अध्यक्ष नंद किशोर सिंह चंदेल ने कहा है कि पिछले कई दिनों से इसकी तैयारी की जा रही थी। श्री राम यात्रा के दौरान भगवान श्री राम के जयघोष से पूरे रांची गूंजमय हो गई। छोटे छोटे बच्चों ने भी इस कार्यक्रम में भगवान के स्वरूप में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। राम भक्तों का उत्साह देखते ही बन रहा था।
विविधता में एकता है हमारे देश की पहचान। राज्यपाल राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राजभवन में रविवार को संयुक्त रूप से पोंगल, सोहराई एवं टूसू पर्व के साथ साथ त्रिपुरा, मेघालय एवं मणिपुर का राज्य स्थापना दिवस मनाया। इस उपलक्ष्य में आयोजित समारोह को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि हमारा देश विविधताओं से भरा है, लेकिन विविधता में एकता है। हम सब एक हैं और एक रहेंगे। भारत के विभिन्न प्रदेशों में मनाए जाने वाले पर्व, त्यौहार एवं उत्सव की अवधारणा एवं उद्देश्यों में भी समानता है। पोंगल पर्व फसल पैदावार वालों के लिए प्रकृति, किसान एवं पशु के प्रति आभार प्रकट करने का पर्व है। हमारे किसान बिना किसी लोभ लालच के सूर्य की भांति नियत समय पर खेत की ओर निकल जाते हैं। उन्होंने कहा है कि सोहराई एवं टूसू पर्व के केंद्र बिंदु में भी प्रकृति, कृषि एवं पशु की पूजा ही है, जो हमारे जीवन के आधार हैं। राममय हुआ Jharkhand, दीपोत्सव जैसा नजारा। अयोध्या तो स्वर ही गई है, अपनी रांची भी कम नहीं है। इस बार रामनवमी भी फीका हो गया और दिवाली भी। घर घर भगवा झंडा लग गया है। मंदिर, घर, अपार्टमेंट, दुकानें, ऐसी कोई जगह नहीं जहां भगवा झंडा न लगा हो। शहर के मंदिरों की भव्य सजावट दिख रही है। संकट मोचन मंदिर, काली मंदिर, हनुमान मंदिर, राम जानकी मंदिर, श्री राम मंदिर, तपोवन मंदिर, चुटिया मंदिर, श्याम मंदिर, दिगंबर जैन मंदिर को खूबसूरत लाइटों से सजाया गया है। पहली बार पूरा शहर दिवाली मना रहा है। सड़कों तक भगवा झंडों झंडियों से पट गया है। चारों तरफ विशाल भगवा झंडे भी लहरा रहे हैं। दो फरवरी को जेएमएम फूकेगा चुनावी बिगुल। दो फरवरी को दुमका के गांधी मैदान में झामुमो पैंतालीसवां स्थापना दिवस के बहाने सीधे तौर पर केंद्र सरकार और केंद्रीय एजेंसियों पर हमलावर होकर कार्यकर्ताओं को गोलबंद करेगा। दुमका क्लब में पार्टी स्थापना दिवस के तैयारियों को आकार देने के उद्देश्य से संताल परगना प्रमंडल के सभी छह जिलों के आए पार्टी के विधायक, पूर्व विधायक व कार्यकर्ताओं को एक साथ कई संदेश दिया गया। पार्टी के युवा नेता बसंत सोरेन ने यह एहसास दिलाया है कि झामुमो इस माटी की पार्टी है। पार्टी सुप्रीमो शिबू सोरेन ने संघर्ष और आंदोलन करना सिखाया है। उन्होंने अलग Jharkhand राज्य दिया है और अब झामुमो के नेताओं कार्यकर्ताओं को पूरी ईमानदारी और निष्ठा से उनके सपने को साकार करने का समय है। केंद्र सरकार और केंद्रीय एजेंसियां तरह तरह का प्रपंच कर सरकार को काम नहीं करने दे रही, इसका मुंहतोड़ जवाब देना होगा। उर्दू शिक्षकों के रिक्त पदों पर सीधी नियुक्ति हो। Jharkhand सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा उर्दू शिक्षक के पद को मननशील कर सैंतीस सौ बारह उर्दू प्रारंभिक शिक्षक के पद को सरेंडर करने के निर्मित नियमावली के खिलाफ रविवार को Maulana Azad study centre Anjuman plaza Ranchi में सामाजिक संगठनों ने बैठक की। इसमें कहा गया है कि उर्दू शिक्षकों के रिक्त सैंतीस सौ बारह पदों को कक्षा एक से पाँच एवं छः से आठ में बांटकर उर्दू टेट पास अभ्यर्थियों की कम संख्या को देखते हुए सीधी नियुक्ति की जाए या नियुक्ति नियमावली 2012 के अनुसार बहाली हो। धन्यवाद।